हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 17 सितंबर दिन बृहस्पतिवार सन 2020 आश्विन माह कृष्ण पक्ष संवत 2077। तिथि आज अमावस्या है, पितृ अमावस्या है। नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी सुबह नौ बजकर के सैंतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल डेढ़ से तीन, दिशाशूल दक्षिण दिशा। आज पितृ अमावस्या में हम विशेष उपाय क्या कर सकते हैं, कैसे हम अपने पितरों को प्रसन्न करें और कैसे हम आज के दिन क्या-क्या दान कर सकते हैं, सारी चर्चा आइए इस अंक में हम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहली बात, जिन्हें अपने पितरों की तिथि ना पता हो कि हम किस तिथि में अपने पितरों का श्राद्ध मनाएं, तो वो आज के दिन पूरा हो जाता है। यानी कि जिन्हें तिथि पता ना हो, जो भूल गए हों, वो आज के दिन अपने पितरों के निमित्त ब्राह्मण भोजन, श्राद्ध आदि कर्म कर सकते हैं। आज के दिन अपने पितरों के नाम से दिया गया दान, आज के दिन अपने पितरों के नाम से बांटा गया फल, आज के दिन अपने पितरों के नाम से दिया गया कोई भी, चाहे कच्चा राशन हो, कैसा भी राशन हो, चीनी, आटा, चावल, दाल, जो भी आप देना चाहते हैं, तो आज के दिन किसी भी ज़रूरतमंद को, ब्राह्मण को, भाई कायदा तो ब्राह्मण का ही है, लेकिन आप ब्राह्मण के साथ साथ किसी ज़रूरतमंद को भी दे सकती हैं। तो आज के दिन दिया गया दान बहुत ही शुभ फलकारी होता है। चंद्रलोक में, चंद्रलोक से थोड़ा सा ऊपर पितरों का निवास स्थान माना जाता है और आज अमावस्या है जैसे, तो आज अमावस्या में होता क्या है कि जो चंद्रमा का श्वेत भाग है वो सूर्य की तरफ होता है, क्योंकि सूर्य से नीचे क्या है, चंद्रमा है। तो चंद्रमा का श्वेत भाग सूर्य की तरफ होता है और चंद्रमा से थोड़ा सा ऊपर क्या है, जो हमारा पितृलोक माना गया है। तो सूर्य से, सूर्य की जो तीक्ष्ण किरणें हैं उनसे वाष्पित होकर के जो, जो भी हम दान पुण्य करते हैं, राशन आदि देते हैं या ब्राह्मण भोजन कराते हैं, वो आज के दिन बहुत ही तीव्र गति से और एक अच्छे प्रकार से हमारे पितरों तक पहुंच जाता है। ये बड़ा, मैंने बड़ा संक्षेप में आपको ये थोड़ा सा रीज़न इसका बताया है।
और ख़ास तौर से यूँ तो हर हर महीने में अमावस्या आती है, लेकिन आज की अमावस्या जो है ये पितृ अमावस्या है। आज पितरों की विदाई का दिन है और जब पितृ धरा पर उतरते हैं तो अपने परिजनों के निमित्त बहुत कुछ सोच करके आते हैं, बहुत आशाएं बांध करके आते हैं और हम उन्हें भूल जाएं, उन्हें हम उनके निमित्त कुछ भी ना करें तो ये एक अपमान की स्थिति हो जाती है। इसलिए जो सनातन धर्म में विश्वास रखते हैं ख़ासतौर से उन्हें श्राद्ध ज़रूर करना चाहिए। और आप तो, आप में से ऐसे बहुत लोग हैं जिन्होंने कभी श्राद्ध किया ही नहीं है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जिनके माता पिता भी नहीं हैं और श्राद्ध भी नहीं किया है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जो एक बार गया जी में जाकर के ये सोच लेते हैं अब बस, अब तो पिंडदान कर दिया, अब तो पिंड छूट गया, अब दोबारा हम नहीं करेंगे। नहीं भाई, मेरा ये मानना नहीं है। आप गया जी गए हैं, बहुत अच्छा है, आप वहाँ करिए, शास्त्र कहता है, लेकिन आप कुछ ना कुछ हर वर्ष अपने पितरों के निमित्त करते रहिए। ऐसे उन्हें भूल करके ना बैठें, ऐसे आप एकदम फुल स्टेप ना लगाएं कि अब तो हमने कर दिया है, अब करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ भी जो आपसे बने अपने पूर्वजों के नाम से, जो आपसे बने अपने पितरों के नाम से, आज के दिन शाम तक कुछ ना कुछ दान पुण्य ज़रूर करिए। कुछ भी ना हो, एक दर्जन केला बांट दीजिए, कोई मिठाई बांट दीजिए, किसी गरीब की कोई हेल्प कर दीजिए, कोई राशन दिला दीजिए, कुछ ना कुछ आप आज ज़रूर कीजिए। और यदि ब्राह्मण भोजन करा सकते हैं, ये तो मैं आपको शुरू से कहता आ रहा हूँ, तो बहुत ही अच्छी बात है। या किसी मंदिर में ब्राह्मण को जाकर के सूखा राशन, जो भी आपकी इच्छा हो, जैसे थोड़ी दाल, चावल, आटा, घी, कुछ दक्षिणा जाकर के अपने पितरों के नाम से दे सकते हैं। इससे भी अप्रत्यक्ष रूप में ही सही, लेकिन आपको आपके पितरों से आशीर्वाद जरूर मिलेगा। आज के दिन एक लोटे में, पीछे से करते आ रहे होंगे जो लोग करते आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, मैंने पहले भी बताया था। आज के दिन एक पात्र में, एक लोटे में जल ले लें और उस जल में थोड़ा मीठा मिला लें, काले तिल डाल लें और परिवार के ख़ास तौर से सबसे बड़े सदस्य, जो भी पुरुष सदस्य हैं, वो अपने पितरों का ध्यान करते हुए दक्षिण दिशा में आज ये लोटे का जल जरूर दें। अगर आपने पीछे चौदह पंद्रह चौदह दिनों में नहीं दिया है तो आज के दिन जरूर दीजिएगा, इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। एक क्वेश्चन हमारे पास और आया था कि नाना का श्राद्ध कब किया जाता है। अगर परिवार कर रहा है नाना का श्राद्ध, तो कहीं-कहीं हमने ऐसा आलेख भी पढ़ा है कि नाना का श्राद्ध कल की तिथि में भी आप कर सकते हैं, हालांकि शुक्ल प्रतिपदा है, लेकिन कहीं ऐसे आर्टिकल पढ़ने को मिले हैं कि नाना का श्राद्ध शुक्ल प्रतिपदा में भी किया जा सकता है। और बाकी बहुत सारी विधियां हमने पहले सारी चीज़ें आपको बता दी थी।
इसी के साथ साथ एक चीज़ आपको और बता देते हैं, जिन जातकों की जन्म पत्रिका में पितृदोष होता है, जिनके हाथ की रेखाओं में हथेली में पितृदोष होता है, तो आज के दिन जो भी आप पितरों के निमित्त दान पुण्य करते हैं तो आपका वो पितृदोष भी दूर होता है। शास्त्रों में तीन प्रकार के ऋण हैं, देव ऋण है, ऋषि ऋण है और पितृ ऋण है। पितृ ऋण से ऋण होने का ये एक बहुत ही अच्छा समय होता है, समझे आप। तो इसलिए ध्यान रखें, आलस्य न करें, जितना आपसे बने कुछ ना कुछ अपने पितरों के निमित्त आप लोग ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ एक बात और बताएं, गायत्री महामंत्र या पितृ गायत्री मंत्र, आज के दिन पितृ गायत्री मंत्र पढ़ने का भी बहुत महत्व है। और यदि आपसे पितृ गायत्री मंत्र नहीं आता है तो आज के दिन जिस घर में गायत्री मंत्र पढ़ा जाता है, आज के दिन जिस घर में गायत्री महामंत्र का यज्ञ होता है, बहुत ही शुभ फल की प्राप्ति होती है। आज के दिन पंचबलि जरूर करें। पांच जगह जो खाद्य पदार्थ अगर आपने ब्राह्मण को खिलाना है या आपने दे के आना है तो आज के दिन थोड़ा सा अन्न बना लें। वैसे तो सभी घर में बनता है, लेकिन पितरों के निमित्त अलग से अच्छे से बना लें। खीर वगैरह आज के दिन पितरों को भोग लगाया जाता है, तो जैसे दो दो पूरी ले लें, उस पर थोड़ी थोड़ी खीर रख लें और जल का वो करके और उसको आप जैसे कौवे को, कुत्ते को, गाय को, चींटी को और एक कहीं एक्स्ट्रा रखी जाती है, तो ये पंचबलि भी करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। वैसे अपनी अपनी परिपाटियां हैं, अपनी अपनी परंपराएं हैं, लेकिन पंचबलि आज के दिन करने से बड़ा शुभ माना जाता है। आसपास के निकटतम किसी ब्राह्मण से भी ये विधि पूछ सकते हैं, नहीं तो सूक्ष्म तरीके से पांच पांच जगह निकाल करके आप जरूर दीजिएगा। कौवे को आज के दिन मीठी पूड़ी खिलाना, कौवे को आज के दिन खीर के साथ पूड़ी खिलाना, ये भी पितरों को प्रसन्न करता है और आपकी कुंडली में जन्म जन्मांतर से पड़ा पितृदोष काफ़ी कुछ हद तक उसकी जो कुटिलता आपके ऊपर आ रही है वो समाप्त हो जाती है। आज के दिन आप चलते फिरते उठते बैठते जितना आपसे हो आप गायत्री मंत्र पढ़ते रहिए, समझे। एक लोटा जल दक्षिण दिशा में पितरों के नाम से देना है और एक लोटा जल गायत्री महामंत्र पढ़ते हुए सूर्य को देना है। पहले आप सूर्य को एक जल दे दें और उसके बाद चाहे आप पितरों को दे दें। किसी ने कोई पहले दे देता है, कोई बाद में दे देता है, भगवान कभी नाराज़ नहीं होते, सूर्यदेव कभी नाराज़ नहीं होते। आप आराम से करिए जैसा आपसे बन पड़े। कहने का भाव कुल मिलाकर के आज के दिन पितरों को दिया गया दान, पितरों के निमित्त की गई सेवा, पितरों के निमित्त दिया गया कोई भी फल मिठाई चाहे कहीं भी बांटें, बहुत शुभता लाता।
आज के दिन गायत्री यज्ञ घर में किया जाए, बहुत अच्छा रहता है। पितृ तृप्त होते हैं और पितृ गायत्री कर ली जाए तो सोने पे सुहागा हो जाता है। जिन घरों में तुलसी कुम्हला जाती है, जहाँ पर पशु दूध नहीं देते, जिन फसलों, जिन खेतों में फसल नहीं आती, जिसके घर के वृक्षों पर फल नहीं लगता, उन्हें आज के दिन पितृ गायत्री हवन किसी ब्राह्मण से कराना चाहिए, बहुत अच्छा उन्हें लाभ मिलेगा। या गायत्री महामंत्र की या पितृ गायत्री नेट से ले लें मंत्र, पितृ गायत्री मंत्र की पांच माला करें और फिर पितरों को एक लोटा जल दक्षिण में दें। दिन में चलते फिरते पितृ गायत्री पढ़ते रहें, या पितृ गायत्री नहीं समझ में आती है तो केवल गायत्री मंत्र पढ़ते रहें। गायत्री मंत्र मंत्रों का राजा है, मंत्रों का मोर मुकुट कहलाता है, है ना। जैसे हाथी के पाँव में सभी पाँव आ जाते हैं, तो ऐसे ही गायत्री महामंत्र जिस घर में पढ़ा जाता है, जो श्रद्धा से पढ़ता है, उसे सभी मंत्रों के फल की प्राप्ति अनायास होने लगती है। देखो दर्शकों, जीवन में सभी सुख सुविधाएं चाहते हैं, सभी जीवन में अच्छे से जीना और रहना चाहते हैं, तो मेरे हिसाब से ये जो छोटे-छोटी जो हम बीच-बीच में बातें बताते रहते हैं, आपके लिए कुछ ना कुछ तीर्थ त्योहारों का हम बताते हैं, आप करते रहिए, थोड़े से थोड़ा आपसे बने जरूर करिए। आज के दिन पक्षियों को दाना डालना बहुत अच्छा होता है। आज के दिन गैया को यानी कि गौ माता को कुछ भी जाकर के जो वो खाती हैं, जैसे घास हो गया, हरा चारा हो गया, दाना हो गया, कोई भी उनके मतलब की चीज़ उन्हें खिलाइएगा, ये भी आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। आज के दिन यदि संभव हो सके तो अपने घर में किसी भी प्रकार की कोई तीक्ष्ण खाद्य पदार्थ ना बनाया जाए। और इसी के साथ साथ एक बात और आपको बता देते हैं, जो नॉन वेज खाने के बहुत शौकीन होते हैं तो कम से कम आज पितृ अमावस्या है, आज के दिन घर में शुद्धता बरतें। हर तरह से घर के अंदर आज के दिन आप शुद्धता बरतने का प्रयास करें। और एक विशेष संदेश और, अब जैसे आज पितृ अमावस्या है, आज पितृ विसर्जन भी होता है, जिन्हें विसर्जन करने का तरीका आता है तो वो पितृ विसर्जन भी करते हैं, और नहीं तो शाम के समय दक्षिण दिशा में मुख करके हाथ जोड़ लिया जाता है कि हे पितृ देव, यानी कि पितृ भी देखो भगवान भी हमारे देवताओं के समान होते हैं, हमारे माता पिता भी, कि पितृ पितृ देवताभ्यो नमः हम बोल सकते हैं, या हे पितृ आप हमसे तृप्त हों, हमसे संतुष्ट हों, हमसे कोई भी भूल चूक हो गई हमें क्षमा करें। आज विदाई के समय में आप हमें अपना वरद आशीर्वाद दे करके जाएं।
ऐसी विनीत प्रार्थना कर सकते हैं संध्या के समय। जैसा भी आपसे बने और दक्षिण दिशा को नमन करें, बस इतना आज के दिन कर लें। और आप सबको मालूम होगा कि जैसे आज अमावस्या है और कल क्या है, कल शुक्ल प्रतिपदा है आश्विन मास की। तो हमेशा आश्विन मास के प्रतिपदा से नवरात्र प्रारंभ हो जाते हैं, मालूम है, लेकिन इस बार नहीं है। एक सौ पैंसठ वर्षों के आसपास ऐसा संयोग हुआ है कि इस बार नवरात्र जो हैं वो एक महीने के बाद हैं। कल से पुरुषोत्तम मास की शुरुआत हो गई है। तो पुरुषोत्तम मास में हम क्या करेंगे, ये कल के विशेषांक में हम आपको बताएंगे। आइए दर्शकों, समय हो चला है आज की ध्यानमाला से जुड़ने का। आज की ध्यानमाला में हम जुड़ते हैं, हम सब के ऊपर कृपा करें जगजननी माँ भवानी।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, हे भगवती आपका आशीर्वाद घर घर पहुंच रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। कल से पुरुषोत्तम मास की शुरुआत होने जा रही है और बहुत अच्छे से हरि की सेवा हम सबको करनी है। कल का कार्यक्रम ज़रूर देखिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था। मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।